हाय दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Crescent education classes में। आशा करते हैं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और आप सभी की एग्जाम की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, आप लोगों के द्वारा काफी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कमेंट बॉक्स में, तो दोस्तों आज हमने कुछ चुनिंदा क्वेश्चंस को चुना है जिनका हम आपको जवाब देंगे। हमने ऐसे क्वेश्चन ज्यादातर चुने हैं जो कि बहुत ज्यादा आपके द्वारा पूछे जाते हैं, बहुत ज्यादा आपके द्वारा क्वेरीज की जाती है, क्योंकि सभी प्रश्नों के जवाब देना पॉसिबल तो नहीं है, लेकिन ज्यादातर जो कि आप पूछते हैं क्वेश्चंस उनके हम दोस्तों आज जवाब लेकर आए हैं। तो हो सकता है कि आपके क्वेश्चंस के जवाब आपको मिल जाएं, तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे ज्यादा क्वेश्चन दोस्तों जो कि पूछा जाता है वो है प्रवक्ता के मेंस रिजल्ट को लेकर कि प्रवक्ता का रिजल्ट आखिरकार कब आएगा। तो इसमें ज्यादातर क्वेश्चंस यही पूछे जा रहे थे, बहुत ज्यादा आप लोगों ने जब क्वेरी की तो फाइनली फिर दोस्तों मैंने ukpsc में इसके लिए संपर्क किया दोबारा से, और उनके द्वारा दोस्तों ये बताया गया, बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दोस्तों ukpsc के द्वारा दी गई थी। हालांकि इंफॉर्मेशन मुझे दो दिन पहले उन्होंने दे दी थी, मैं वीडियो थोड़ा लेट बना रहा हूं क्योंकि मैं बीच में बहुत ज्यादा व्यस्त हूं, इस कारण से वीडियोज लगातार नहीं प्रोवाइड करवा पा रहा हूं। देखिए, उन्होंने मुझे पहले ही बता दिया था कि सबसे पहले पीसीएस का रिजल्ट आएगा जो कि फाइनली आ चुका है। इसके अलावा उन्होंने बताया था कि आरओ एआरओ का रिजल्ट आएगा। इसके अलावा दोस्तों उन्होंने बताया था कि अब इसके बाद आरओ एआरओ जो अकाउंट्स वाला लिंक यानी कि लेखा वाला जो मेंस का रिजल्ट है दोस्तों वो आने वाला है, तो उसके बाद फिर दोस्तों प्रवक्ता का रिजल्ट आएगा। तो आप फाइनली देख लेना कि इस मंथ के एंड में या फिर मंथ के जो अगला मंथ शुरू होगा उसमें उन्होंने बात कही है कि इसमें रिजल्ट आ जाएगा। जल्दी दोस्तों आप आपके रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। और आप देख रहे हैं कि ukpsc इस समय पर एक्टिव है। अभी देखना कि नई साइट भी उन्होंने डिजाइन कर दी है, आप जाना ukpsc की नई वेबसाइट दोस्तों लॉन्च हो चुकी है, वहां पर आप देखेंगे तो आपको काफी चीजें वहां पर सुधार में मिलेगी। ठीक है, इसके बाद जो दोस्तों जो कि दूसरा क्वेश्चन ज्यादातर पूछा जाता है वो है पॉलिटेक्निक लेक्चरर को लेकर कि आखिरकार पॉलिटेक्निक लेक्चरर की पोस्टें कब आएंगी। देखिए, पॉलिटेक्निक लेक्चरर की दोस्तों मैं बात करूं तो उसका अधियाचन दोस्तों ukpsc के पास पहुंच चुका है। चार सौ पदों का तकरीबन ये अधियाचन है और दोस्तों जल्द ही ये पोस्ट रिलीज होगी। अब इसके पीछे देरी क्या हो रही है इसका मैं सटीक रीजन आपको बताऊं तो दोस्तों ये है कि जो आपका सिलेबस है पॉलिटेक्निक लेक्चरर का दोस्तों वो चेंज हो गया है। और ये बात दोस्तों हंड्रेड परसेंट कंफर्म है क्योंकि जो पिछले बार का जो सिलेबस था उसमें दोस्तों चेंज हो गया है। अब जो दोस्तों जो सिलेबस है उसमें दोस्तों आपको सब्जेक्ट नजर आएगा। अगर आप दोस्तों फिजिक्स से, मैथ्स से, केमिस्ट्री से या फिर आप इंग्लिश से पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो दोस्तों आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे पचपन परसेंट होनी चाहिए तभी जाके दोस्तों अप्लाई कर पाएंगे। और इसमें दोस्तों आपको सिलेबस में चेंज देखने को मिलेगा। अब आयोग के द्वारा दोस्तों प्रस्ताव बनाकर भेजा गया है, यानी कि जो आपका सिलेबस है वो चेंज होगा। अब जैसे ही वो शासन में फाइल स्वीकार हो जाएगी जल्द ही उसको आयोग को भेजा जाएगा और आयोग फिर क्या करेगा, सिलेबस को अपलोड कर देगा। अब इसके सिलेबस के बारे में दोस्तों आपको बताऊं तो मैं एकदम क्लियर नहीं हूं, लेकिन दोस्तों इसमें आपकी लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश आने वाली है। इसके अलावा इसमें दोस्तों आपका सब्जेक्ट आने वाला है। दो पेपर में भी हो सकते हैं, फर्स्ट पेपर और second paper, first paper language का हो सकता है, लैंग्वेज प्लस हो सकता है कि इसमें टीचिंग एप्टीट्यूड हो, और जो सेकंड पेपर है दोस्तों आपको पूरा का पूरा आपका सिलेबस का होने वाला है, जो आपका सब्जेक्ट है उसका होने वाला है। फिजिक्स का हो सकता है, मैथ्स का हो सकता है, केमिस्ट्री का हो सकता है। दोस्तों इस तरह का सिलेबस बनने की बात है, लेकिन सिलेबस चेंज होना ये तो दोस्तों आपका हंड्रेड परसेंट श्योर है। तो आपके तीसरे क्वेश्चन का भी आंसर मिल गया है कि भाई जो पॉलिटेक्निक लेक्चरर है क्या उसका सिलेबस चेंज हो रहा है, तो डेफिनेटली दोस्तों उसका सिलेबस चेंज हो रहा है, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद बात करते हैं नई वैकेंसी की प्रवक्ता की। देखिए नई वैकेंसी प्रवक्ता की दोस्तों जल्दी आने की संभावना रहेगी, क्योंकि अब दोस्तों जो ये रिजल्ट है प्रवक्ता का फाइनली जारी हो जाएगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सब कुछ हो गया, रिजल्ट दोस्तों बन के जल्दी तैयार हो गया। अब आयोग के पैटर्न में जल्दी ही रिजल्ट निकाल रहा है, पीसीएस का निकाल लिया है, आरओ आरओ का निकाल दिया है। अब इसके बाद सहायक समीक्षा अधिकारी, समीक्षा अधिकारी, लेखा वाले का मेंस का रिजल्ट निकालेगा और जल्दी दोस्तों फिर अब आपको अपने प्रवक्ता मेंस का रिजल्ट देखते हुए मिलेगा और जल्दी दोस्तों आपको ज्वाइनिंग भी मिलेगी। एंड देन उसके बाद दोस्तों क्या है कि अब आयोग के द्वारा लगातार अब पोस्ट निकाली जाएँगी, सबसे पहले निकाली जाएँगी लेक्चरर की। अब लेक्चरर में दोस्तों टोटल 1200 के अराउंड पोस्ट आने की खबर फैली है। हालाँकि इसमें कितनी सच्चाई है ये तो खैर आने वाले वक्त पे पता लगेगा, लेकिन इतना तो श्योर है कि काफी सारी पोस्ट दोस्तों खाली है प्रवक्ता। और इसको हम दोस्तों हमको पहले भी आपको बता चुके हैं, जैसे कि हमने आरटीआई के माध्यम से जानकारी जन, एकत्रित की थी, उसके अलावा भी अन्य माध्यमों से जो जानकारी एकत्रित की थी, तो उसमें हमने आपको बताया था कि जो लेक्चरर हैं, लेक्चरर की काफी सारी पोस्ट इस समय पर रिक्त हैं। हिंदी और इंग्लिश, खासकर बच्चे जो हिंदी और इंग्लिश वाले हैं उनके तो मजे आने वाले हैं, क्योंकि उनकी बहुत सारी वैकेंसीज आपको देखने को मिलेगी। और इसके अलावा अन्य सब्जेक्ट्स में भी काफी पोस्ट खाली हैं, तो कोई बात नहीं, सबके लिए इस बार काफी कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके बाद ज्यादातर जो क्वेश्चन है दोस्तों वो है lt के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर। ये बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, lt का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा, कब होगा, कब होगा। मैं हजार बार इसके बारे में बता चुका हूं। lt का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पर हाईकोर्ट ने रोक लगा रखी है दोस्तों, जब तक अब हाईकोर्ट में मामला नहीं सुलझेगा तब तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हो सकता, ठीक है। अब इसमें क्या है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे रोक एक अलग मामला है, इसके अलावा आपका जो सब्जेक्ट में मामला चल रहा है वो अलग चल रहा है। हो सकता है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे रोक हट जाए और आपके जो सब्जेक्ट है उसका रिजल्ट ना आए। तो ऐसा हो सकता है जैसे कि अभी भाई क्या हुआ था कि जैसे आपने देखा होगा कि जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था तो उसमें क्या किया था इन्होंने कि हिंदी पर के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पर रोक लगा रखी थी और बाकी सबका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उन्होंने कर रखा था, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि अभी अभी देखो हो सकता है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पर रोक हट जाए और बाकी जिन पे विषयों में मामला चल रहा है उन पर अपना मामला चलता रहे। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि सारे जब सब्जेक्ट्स का मामला सुलझ जाएगा तभी जाके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पहले भी हो सकता है, जिन सब्जेक्टों में मामला चल रहा होगा उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बाद में हो जाएगा, पहले भी ऐसा हुआ है, होता रहता है, ठीक है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल दूं तो Ukpsc का जो 2018 वाला आ, मैं एग्जांपल दूं तो उसमें क्या हुआ था कि सबका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया था, लेकिन बायोलॉजी का नहीं हुआ। बायोलॉजी का तकरीबन एक साल के बाद आया रिजल्ट, ठीक है। तो ऐसा भी दोस्तों हो सकता है, ऐसा कोई बड़ी वाली बात नहीं है। अगर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में लोग रोक हट जाएगी तो फिर आपका क्या है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। जिन सब्जेक्ट में मतलब अभी कोई दिक्कत नहीं है, जैसे बहुत सारे सब्जेक्ट जैसे मैथ्स है, इंग्लिश है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो वहां पर आपका चांस आ जाएगा, उनका मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अभी फिलहाल जून में सुनवाई है, जून में जो भी कुछ होगा फिर पता लग जाएगा। हालांकि काउंटर एफिडेविट पड़ चुका है वहां पर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इसके बाद न्यू वैकेंसी lt की, न्यू वैकेंसी lt दोस्तों तभी आएगी जब ये आपकी निपटेगी, ठीक है। तो ये वाली वैकेंसी निपटना बहुत ज्यादा जरूरी है। हालांकि बहुत ज्यादा दोस्तों, बहुत ज्यादा चांसेस है lt में भी वैकेंसी आने के, क्योंकि दोस्तों अभी समय पे क्या है ना, lt का मामला हर जगह से लटका हुआ है। एक तो पहले तो नई भर्ती जो आपकी मतलब जो पुरानी भर्ती जो चल रही है वो भर्ती दोस्तों कोर्ट में अटकी हुई है। उसके बाद दोस्तों दूसरा है कि जो lt के जो शिक्षकों का प्रमोशन है वो लटका हुआ है। अब lt के शिक्षकों का प्रमोशन अगर हो जाता है तो दोस्तों lt में आपकी बाहर ही बाहर है, क्योंकि बहुत ज्यादा वहां पर पोस्ट अपने आप ही खाली हो जाने वाली है। तकरीबन 2000 से ऊपर यानी कि 2200 तकरीबन जो पोस्ट है वो आपकी दोस्तों lt की वहां पर खाली हो जाएंगी, ठीक है। और इसके अलावा जो ये नए बच्चे जब ये रिक्रूट होंगे तो उसके बाद फिर क्या है कि सरकार को नई भर्ती करनी पड़ेगी, ठीक है। तो वहां पर भी दोस्तों आपको काफी सारी चीजें मतलब कि काफी सारे पोस्ट देखने को मिलेंगे, लेकिन मुझे लगता है कि अभी इंतजार करना पड़ेगा। इस साल के अंत तक मुझे लगता है कि पोस्ट आएगी, उससे पहले तो पॉसिबल नहीं है, या फिर अगले साल ही lt की पोस्ट आपको देखने को मिलेगी। हाँ, लेकिन लेक्चरर है, लेक्चरर का हम मान के चल सकते हैं कि इस साल डेफिनेटली लेक्चरर की पोस्ट आपको दोस्तों देखने को मिलेगी, ठीक है। इसके बाद एक और क्वेश्चन है जो ज्यादातर पूछा जाता है आपके द्वारा कि जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है उनका क्या, अगर उनकी सीट अगर ना मिले वो, तो क्या वो जनरल के कैंडिडेट्स को चले जाती है? इसका जवाब है नहीं। ये जो सीट है दोस्तों कैरी फॉरवर्ड हो जाती है। अब लोग एक जियो का एग्जांपल दे रहे हैं बार बार, लेकिन दोस्तों उस जियो में कहीं पर भी ऐसा कोई मेंशन नहीं है कि अगर मान लेते हैं कि अगर कोई फिजिकली हैंडीकैप कैंडिडेट्स है, अगर वो ना मिले सीधी भर्ती में तो उसके बदले किसी जनरल को कैंडिडेट्स को जगह मिलेगी, ऐसा कहीं पर भी उल्लेख नहीं किया गया। उसमें यह उल्लेख किया गया है कि अगर प्रमोशन के टाइम पे, यह किया गया कि प्रमोशन के टाइम पे अगर मान लेते हैं फिजिकली हैंडीकैप अवेलेबल नहीं है, जब प्रमोशन में रिजर्वेशन की बात आती है तो वहां पर उसकी सीट में सामान्य अभ्यर्थी को रखा जाता है, इसकी बात की गई है। कहीं पर भी ऐसा नहीं बोला गया कि जहां पर सीधी भर्ती है तो वहां पर पीएच के बदले सामान्य भर्ती, मतलब कि जो सामान्य कैंडिडेट्स है, जनरल कैंडिडेट्स, उसको भरा जाएगा। तो दोस्तों ये जो सीट है वो कैरी फॉरवर्ड हो जाती है, ठीक है। कई सारे जैसे होता है ना कि फिजिकली हैंडीकैप्ड की इतनी सारी सीटें क्यों निकलती है, तो कैरी फॉरवर्ड होते हुए आ रही है, इसीलिए निकल रही है इतनी ज्यादा, ठीक है।
अब इसके बाद अगला है कि भाई R O R O vacancy जो उत्तराखंड सचिवालय और उत्तराखंड लोक सेवा आयोग में जो वैकेंसी फंसी हुई है आर ओ आर ओ की, उसका क्या है, उसका भी दोस्तों मैंने पता किया, उसका भी अधियाचन पे भी वर्क चल रहा है। जल्दी दोस्तों वो वैकेंसी भी आपको देखने को मिलेगी। उसमें कुछ चीजों में कमियां थी जिसमें कमियों में सुधार कर लिया गया है दोस्तों, वो जल्दी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। इसके अलावा ज्यादातर क्वेश्चन ये पूछे जा रहे हैं कि यूके ट्रिपल एस सी में नई भर्ती कब आएगी। यूके ट्रिपल एस सी में दोस्तों जुलाई में नई भर्ती आने वाली है। देखिए हुआ था, हुआ क्या था बीच में, जैसे ही सरकार बनी तो सरकार ने फटाफट से शासन ने जितने भी रिक्त पद हैं उनकी मांग की गई थी, ठीक है। मतलब कि विभागों से बहुत सारे अध्याचन मांगे गए थे, मतलब कि सरकार बनने से जस्ट पहले बहुत सारे अध्याचन दोस्तों विभागों से गए, मतलब कि खाना पूर्ति के लिए भी गए, जल्दी जल्दीबाजी में बहुत सारे अध्याचन मांगे गए थे, ठीक है। तो अब दोस्तों क्या है कि वो सारे के सारे अध्याचन हैं, कुछों में गलतियां थी, कुछों में सही थे, मतलब आपको व्यक्तिगत सहायक, कनिष्ठ सहायक, बहुत सारी दोस्तों यहाँ पर पोस्ट देखने को मिलेगी। मतलब हमारे विभाग से भी कुछ गए हैं अध्याचन, ठीक है। तो आप कह सकते हैं कि बहुत सारे विभागों में ऐसी हुआ है कि उनसे शासन ने फटाफट अध्याचन की मांग करी कि आपके यहाँ कितने रिक्त पद चल रहे हैं। उनका सीधा सीधा ये मानना है कि इसमें आउटसोर्स से ना भर के सीधे सीधे डायरेक्ट नियुक्तियां किए जाए, तो इसलिए बहुत सारे अध्याचन आपको दोस्तों देखने को मिलेंगे। इसमें ज्यादातर पर्सनल असिस्टेंट एंड कनिष्ठ सहायक के दोस्तों आपको ज्यादा पोस्टें देखने को मिलेगी। इसके अलावा अन्य पोस्टें भी आपको दोस्तों देखने को मिलेगी, ठीक है। इसके अलावा uksssc में दोस्तों अभी असिस्टेंट स्टैटिस्टिकल ऑफिसर जो कि एमएसएमई में निकलता है वो भी दोस्तों अभी अध्याचन आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि वो पोस्ट भी काफी समय से पेंडिंग चल रही है, ठीक है। सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग विभाग के अंतर्गत दोस्तों सहायक सांख्यिकी अधिकारी का पद होता है, वहां पर भी दोस्तों आपको पोस्ट देखने को मिलेगी, ठीक है। इसके अलावा देखिए अभी हाल में एग्जाम हुआ है डीएलएड का, ठीक है। अब डीएलएड का भी काफी सारे लोग पूछ रहे हैं कि डीएलएड का क्या होगा, कब इसका रिजल्ट आएगा, कब इसका सेशन शुरू होगा। दोस्तों इसके लिए दोस्तों मैंने क्या किया, रामनगर बोर्ड में बात करी, ठीक है। तो वहां पर से दोस्तों मुझे पता लगा है कि जो डीएलएड है, डीएलएड का जो दोस्तों सेशन है वो एक जुलाई से दोस्तों शुरू हो जाएगा इस वाला। तो इसका अर्थ ये मान के चलिए, उनका ये मानना था कि एक महीने के अंदर वो दोस्तों रिजल्ट आपका निकाल कर आपको दे देंगे। हालांकि दोस्तों अब ये कहने वाली बात है, क्या पता आप थोड़ा देर लग जाए, लेकिन फिर भी आप ये मान के चलिए कि आपका डीएलएड का रिजल्ट भी दोस्तों जल्दी निकल जाएगा और उसके बाद आपको एक जुलाई से दोस्तों ये आपका सेशन दोस्तों इस बार स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही दोस्तों आपके द्वारा बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन आज दोस्तों मैंने ये जो कॉमन क्वेश्चन थे वो मैंने रखे हैं। आई होप कि आपको आज की वीडियो दोस्तों आपको पसंद आई होगी, नॉलेजेबल लगी होगी। ऐसी वीडियो के लिए दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.